आज बात करने वाले हैं Vitazyme syrup के बारे में। Vitazyme syrup को किन किन कंडीशन को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है और जानेंगे Vitazyme syrup में क्या क्या सामग्री डाला गया है। Vitazyme syrup के मुख्य सामग्री है फंगल डाइस्टेस, इलायची का तेल, करवे का तेल और दालचीनी का तेल। चलिए जानते हैं Vitazyme syrup किन किन कंडीशन को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है। फंगल डाइस्ट्रेस एक ऐसी सामग्री है जो पाचन एंजाइम है, जो स्ट्रेच, जो कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन को पचाने में मदद करता है। पेट के पुरानी बीमारी, पेट में परिपूर्णता और अपच के कारण भूख न लगने की स्थिति में Vitazyme syrup का उपयोग पाचन सहायता के रूप में किया जाता है। दूसरी सामग्री है इलायची। इलायची के तेल में मज़बूत एंटीसेप्टिक रोगाणुरोधी गुण होते हैं जो खराब पेट के इलाज के लिए उपयोग किया जाते हैं। तीसरी सामग्री है करवे का तेल। करवे का तेल में हल्के जीवाणुरोधी गुण होते हैं। ये पाचन को बढ़ाकर भूख को उत्तेजित करता है। Vitazyme syrup पाचन में सुधार करता है, तूल की बीमारी को कम करता है और पेट फूलने की बीमारी से लड़ता है। चौथी सामग्री है दालचीनी का तेल। पाचन के लिए आदर्श है दालचीनी का तेल। दालचीनी का तेल गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में डाइजेस्टिव एंजाइम रिलीज़ करता है, जो पचन में, जो पचाने में सहायता करता है। चलिए जानते हैं स्ट्रेच हाइड्रोलाइजिंग एंजाइम की कमी के कारण क्या क्या समस्या हो सकता है। हमेशा पेट फूलने की समस्या लगी रहती है। खाने के बाद खट्टी ढेकार, सीने में जलन, पाचन में विकार और सूजन जैसी समस्या होती है। Vitazyme syrup 200 ml के बोतल में मिलते हैं और 450 ml के बोतल में भी मिलते हैं। Vitazyme syrup के 200 ml बोतल के MRP है 105 रुपीस और 400 ml के बोतल के MRP है 200 रुपीस। Vitazyme syrup कोई भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाता है। Vitazyme syrup के डोज डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही लेना अच्छा है, क्योंकि डॉक्टर हमेशा मरीजों के उम्र, उनकी वज़न, उनकी लिंग, उनकी समस्या, उनकी पिछले समस्याओं को देखकर ही कोई भी दवा को सजेस्ट करते हैं। इसीलिए दोस्तों, कोई भी दवा लेने से पहले कृपया डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें, क्योंकि डॉक्टर की सलाह के अनुसार लेने से साइड इफ़ेक्ट के खतरा कम रहते हैं।